आज मैं बनाने वाली हूं घर पे बहुत ज्यादा टेश्टी सब फेवर्ट मलाई केक तो उसके लिए सबसे पहले यहां पे मैंने दो कप लिये हैं यह एक कप लिया है उसी का हाफ वाला लिया है पुस इनी से मेजरमेंट करेंगे सारा मेजरमें इनने सारा दिया हुआ है तो कहर का बना हुके कर दोड़ा है और अधा कप यहां पे छाथ hai डाला है और हाथा कप यहां पर दोड़ा व सकता है और जुना हो और मिलकम उन युन काझ कर देंगे और हाँ सब्सक् of , एक कप मैदा in Teleg के a making powder आदा चर्माज बेकींग ईत्वाडर एक तान मीदा यग उसके खुलिए उपड़ यहां पर आप नहीं बूले सकते हैं और बस इसे अच्छे से मिक्स करना है बहुत जारा देर तक विल्कुल नहीं भी मिक्स करना है बना फिर आपके फूलने के बाद बैट जाएगा और फिर यह नाइश्टिक पहल लिया है इसमें हम डाल देंगे और बस इसे खोड़ा सा टै देंगे बिल्कुम भी एयर नहीं जाने चाहिए इसे अच्छे से बंद कर दीजगा ताकि बिल्कुम भी एयर ना जाए और वैसे पंद्रा से सत्रा मियाठी बेक करना है बहुत ही जट पर सापके बंद के रेडी हो जाता है तो चलिए एक साइड हम केक करेंगे तब तक मला कर लेते हैं तो सबसे पहले हमने आप लिया है एक ग्लास दूद तो इसे थोड़ा सा बहुत देंगे यहां पर थोड़ा सा तेस्ट अच्छा करने के लिए और रब्री जैसा फ्लेवर जल्दी लाने के लिए तो हमने यहां पर डाला है मलाई भी डाल दिया है घर की इसी द अबड़ी जैसा फ्लेवर देने के लिए थोड़ी से इलाई जी कूट के डाल दीजे और चाहें तो इसमें ड्राइफूर्स उपर से डाल सकते हैं पर ड्राइफूर्स में आप बाद में डालूंगी तो बस यह देखें लगभग 15-17 मिल्ट में ही बेक हो जाता है केक हमारा केक बहुत ही ज्यादा टेश्टी बनेगा तो यह देखें बहुत इस पॉंजी सा केक घर पर कितनी जल्दी से बन जाता है तो आप इसे बना कर जरूर ट्राइक किज़ेगा आप से ऐसे केक भी खा सकते हैं पर इसे थोड़ा सा और रबडी वाला फ्लेवर देगे तो बस इ सब्सक्राइब कर सकते हैं और यह बहुत ही जल्दी बन जाता है ऐसे पैन पर आप ज्यादा गाड़ी नहीं करना है मीडियो में रखना है और पी बास उपर सिसमें ड्राइफूर्स टाल जाए हैं और यह देखें हमारा सुंदर सा मलाई केक बनकर डेटी है बहुत ही असान तो आप इसे ठंडा करके खाजेगा जब इसे ठंडा करके खाया तो बहुत ही ज्यादा टेश्टी लग रहा था तो आप भी ऐसे बनाएए खाई एंजोई किजी वीट्योप पसंद आए लाइक से सब्सक्राइब